नमस्कार दोस्तों, मैं आपको अपने चैनल जे I T यानी जुगाड़ इंडिया टेक्नोलॉजी में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम यहां पे जे जुगाड़ आई इंफॉर्मेशन और टी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड सब्जेक्ट के बारे में बात करते हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने जाना था ग्रेड के आधार पर फाइल का वर्गीकरण। दोस्तों, इस वीडियो में हमने जाना था ग्रेड क्या होता है और इसके आधार पर फाइल का वर्गीकरण कैसे किया जाता है। दोस्तों, हमने जाना था कि यह फाइल क्या होती हैं और इनका प्रयोग कैसे और कहाँ किया जाता है। दोस्तों, अगर आपने यह वीडियो मिस कर दिया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने इसका लिंक दिया हुआ है, कृपया उस लिंक पर जाकर इस वीडियो को जरूर से जरूर देखें। दोस्तों, आज हम जानेंगे कट के आधार पर फाइल के प्रकार, यानी कि कट के आधार पर फाइल का वर्गीकरण कितने प्रकार की फाइलें कट के आधार पर होती हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारे वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी टेक्नोलॉजी वाली वीडियो सबसे पहले प्राप्त हों। दोस्तों, आइए जानते हैं कट के आधार पर फाइल्स जो है पांच प्रकार की होती हैं, जिसमें से पहला है सिंगल कट फाइल, दूसरा डबल कट फाइल, तीसरा रास्प कट फाइल, चौथा कर्व्ड कट फाइल और पांचवा स्पाइरल कट फाइल। दोस्तों, आगे हम एक एक करके इन सभी फाइलों के बारे में जानेंगे। आइए जानते हैं। पहला है सिंगल कट फाइल। इसमें फेस पर एक ही डायरेक्शन में टीथ कटे होते हैं, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। यह teeth line face centre line से 60 डिग्री पर बनी होती हैं। इस प्रकार की फाइल से मटेरियल बहुत ही कम कटता है, परंतु फिनिशिंग अच्छी आती है। इनका प्रयोग हार्ड मटेरियल को काटने के लिए किया जाता है। इसमें दांते आगे की तरफ झुके होते हैं, इसलिए यह फाइल फॉरवर्ड डायरेक्शन में मटेरियल काटती है। अगला फाइल है डबल कट फाइल। इस फाइल में दो टीथ लाइन होती हैं जो एक दूसरे को डायगोनल विभाजित करती हैं। इसकी पहली कट को ओवर कट कहते हैं, जो सेंटर लाइन से 70 डिग्री का कोण बनाती है। वहीं दूसरी लाइन को अपर कट कहते हैं, जो सेंटर लाइन से इक्यावन डिग्री बनाती है। डबल कट होने के कारण इनकी दांतें काफ़ी नुकीली होती हैं, जिससे ये ज़्यादा तेज़ी से मटेरियल काटते हैं। इनका प्रयोग मुख्यतः रफ कार्यों के लिए किया जाता है। दोस्तों, अगला फाइल है रास्प कट फाइल। इनके फाइल के दांते एक सीधी रेखा में नहीं होती हैं, जैसा कि सिंगल कट और डबल कट में होता है। ये दांते फेस पर पंचिंग के द्वारा बनाई जाती हैं, जो उभरे हुए आकार में होते हैं। यह फाइल ज़्यादातर राउंड फाइल होते हैं। इनका प्रयोग मुख्यतः सॉफ्ट मटेरियल को घिसने या काटने के लिए किया जाता है। इनका प्रयोग लकड़ी, चमड़ा, घोड़े के खुर इत्यादि को घिसने में किया जाता है। अगला फाइल है कर्व कट फाइल।
कर्व कट फाइल, इस फाइल में दांतों की लाइन कर्व्ड यानी वृत्ताकार आकृति में होती हैं। ये एक दूसरे के समानांतर बनी होती हैं, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। इसको वृत्ताकार होने की वजह से सर्कुलर कट फाइल भी कहते हैं। इससे बहुत ही कम मटेरियल कटता है, इसलिए इसका प्रयोग मुलायम धातु को काटने के लिए किया जाता है, जैसे कि एल्युमिनियम, कॉपर, ब्रास इत्यादि। अगला फाइल है स्पाइरल कट फाइल। इसमें दांतें स्पाइरल आकृति में बनी होती हैं, जो फाइल के पॉइंट से स्टार्ट होकर हील तक बने होते हैं। दोस्तों, आप दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि ये स्पाइरल क्या चीज़ होती है। दोस्तों, आपने अभी कभी अपने घर में घुमावदार सीएफएल देखा है? उस घुमावदार आकृति को स्पाइरल कहा जाता है। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं कि यह ठीक सीएफएल के अनुसार ही फाइल पर भी स्पाइरल में यानी घुमावदार दांते कटे होते हैं, इसलिए इनको स्पाइरल फाइल या स्पाइरल कट फाइल कहते हैं। यह मुख्यतः राउंड फाइल होती हैं। यह टूल्स में धार लगाने या वृत्ताकार होल को घिसने में काम आती हैं। दोस्तों, तो आज हमने जाना कट के आधार पर फाइल के प्रकार। यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया लाइक जरूर करें, और यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया करके अपने दोस्तों में शेयर करें और जानकारी को बढ़ाएं। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।